अब देखना अब यहां से गेम शुरू होता है तो आप आपको result से कैसे पता चलेगा कि जो हमारा brick है वो A class में आता है या B class में आता है या C class में आता है तो चाले दोस्तो वीडियो को start करते हैं और एक एक करके सारा टेस्ट सीखते हैं दोस्तो मैं आपको बता दो कि brick में total साथ टेस्ट होते हैं दोस्तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे size, shape and color टेस्ट उसके बाद हम लोग देखेंगे hardness टेस्ट नेक्ट फिर हम लोग देखेंगे एक water absorption test एक compressive astrain test जिसमें आपको lab की जरूरत पढ़ने वाली है इसमें आपको थोड़ा बहुत calculation भी करना पड़ेगा ठीक है इस तरह से आपको format मिलेगा मैं आपको एक थोड़ा से दिखा देता हूँ जैसे water absorption test है तो इसमें क्या है कि आपको दूस्तो थोड़ा सा calculation करना प पड़ेगी यह वाली कहां सब देख सकते यह compression testing machine है ठीक है और इसका कुछ process होता है तो process मैं आपको पूरी detail में बताऊंगा आपको कोई गलती इसमें नहीं करना है उसके बाद दोस्तों इसमें मैं आपको बताऊंगा कि first class brick के लिए कितना आना चाहिए second class brick के लिए strength कितना आना चाहिए ठीक है सिर्फ यही दो टेस्ट है दोस्तों जिसमें आपको थोड़ से calculation का और lab की requirement पढ़ने वाली है वाकि जितना सारा टेस्ट है आप साइट पे गर जाते हो ठीक है और बिरिक उठा करके आप असानी से test कर सकते हो आप थोड़ा सा patience रख वीडियो खतम होते होते हैं आपको सिर्फ सुनना है यहां सिर्फ देख के बाद देखना आपको सारा चीज असानी से समझा जाएगा चलिए दो तो सबसे पहले पहले पहला टेस्ट देखते हैं size, shape and color test, size, shape and color test के लिए सबसे पहला process है all बिरिक यूज़ पर construction should be of same size ठीक है सबसे पहले आपको tolerance चलेगा कितना tolerance चलेगा अभी मैं आपको थोला देर में बताऊंगा ठीक है लेकिन यहां पर जो बिरिक आप यूज़ करेगो सारा same size का होना चाहिए दूसरा point में है दोस्तों the shape of brick should be purely rectangular with sharp edges यहां पर दोस्तों आप जो बिरिक यूज़ करेगे ठीक है वो rectangular shape में होना चाहि एसा नहीं कि edges यहां से तूटा हुआ है brick का length और width तो पूरा 19 into 9 into 9 आ रहा है ठीक है cm में आपका edges जो तूटा हुआ है round shape में है इस तरह सापका brick नहीं होना चाहिए next दोस्तों a standard brick size consists of length width and height ठीक है 19 cm इसका length हो जाएगा इधर से इस side से ठीक है ऐसे हो जाएगा 19 cm और 9 cm हो जाएगा आपका इधर से ठीक है और इसका depth हो जाएगा यह वाली यह भी 9 cm होना चाहिए यहां पर आई-स code for dimension test दोस्तों dimension test के लिए कुछ आई-स code है दोस्तों इसमें से अभी मैं आपको दस सततर थोड़ा सा बताऊंगा उसे पहले थोड़ा सा process जान लेते है result निकाल लेते है फिर result वहां से match करेंगा आई-स code से दोस्तों dimension test करने के लिए आपको एक apparatus की required परने वाली है वह है measuring tape ठीक है measuring tape को आपका 0.1 mm thickness का भी रहेगा तो चलेगा दोस्तों मैं आपको procedure बताता हूँ ठीक है कि dimension test आपको कीस तरह से करना है यहां पर सबसे पहले क्या करना आपको कि take the 20 number of test specimens दोस्तों आपको क longitudinal direction to measure the length of the pieces ठीक है अगर आप length measure कर रहे हो तो आपको इस तरह से यहां पर आप देख सकते हो measurement of length तो इस तरह से longitudinal direction में 200 bricks को सटा सटा के मतलब के एक line में उसको लगा के रख देना है नेक्स्ट आपको क्या करना है दोस्तों तिसरा point में देखना ले the 20 number of brick width wise direction and measure the width अगर आप width measure कर रहे हो तो आपको इस तरह से brick को arrange करना है width की direction में आपको arrange करना है 20 bricks और नेक्स्ट है दोस्तों ले the 20 number of bricks height wise direction and measure the thickness आपको 20-20 brick दिनों के लिए नहीं लेना है आपको 20 bricks लेना है 20 bricks सबसे पहले length wise arrange करके measure कर लेना है ठीक है उसके बाद इसको width wise arrange करके measure कर लेना है उसके बाद यही 20 bricks को आपको height wise arrange करके measure कर लेना है उसके बाद दोस्तों calculate the individual and average of the measures आपको क्या करना है individual करना है उसके बाद आप आपको एक एवरेज लेना है, बीसो का एवरेज कल्कुलेट करके देखना है कि कितना लेन ताहरा, कितना वीट ताहरा, कितना डेप ताहरा है, रिपूर्ट थे रिजल्ट दाइट इस हाइट, वीट एं ठीकने सब 20 नमबर सब ब्रीच, ठीक है, कितना आना चाहिए, आपको मैं थोड़ा सा IS code मिले जाता हूँ, दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, 1077 यहाँ पर मैंने IS code खुला हुआ है, ठीक है, यहाँ पर dimension and tolerance दे रखा है, ठीक है, dimensions आपको लेना है, यहाँ पर देख सकते हो, the standard modular size of common building brick shall be as follows, length, width, height दे रखा है यहाँ पर, 190 mm इसका length होना चा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, tolerance, जब आप lengthwise measure करोगे, ठीक है, दोस्तों जब आप measure करोगे, ठीक है, तो lengthwise जब आप measure करोगे, आपको 3720 से लेकर 3880 mm तक length आना चाहिए, ठीक है, अगर आप tolerance की बाद करोगे, तो 30, यहाँ पर देख सकते हो, 3800 plus minus 80, 3800 से अ अब देख सकते हो, यहाँ पर 1760 से लेकर 1880 mm के बीच में आना चाहिए, और अगर आप इन general देखोगे, तो 1800 इसका width आना चाहिए, उसमें से plus minus 80 mm आना चाहिए, 1800 से अगर 40 mm कम हो, या 40 mm ज्यादा हो, तो भी चलेगा, यह आईए स्कूर्ट इंजिनियरिंग में दे रखा है आना चाहिए, दोस्तों आप आप बिरिक के और ज्यादा डीटेल यहाँ पर देखना चाहते हो, आप क्या करना है, आईस को डॉनलोड करना है 1077 1992 और उसमें जाकर करके आप असानी से पढ़ सकते हो, ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों, hardness test, दोस्तों, hardness test आप कहीं भ finger nail, ठीक है, if no impression is left on the surface, ठीक है, brick is treated as to be sufficiently hard, आपको क्या करना है कि एक brick लेना है, और इस तरह से आपको आपका जो नाखून है, ठीक है, नाखून से से करके scratch करना है, अगर आप scratch कर रहे हो, और कोई इसमें मतलब की mark नहीं आ रहा है, तो समझ जाओ कि आपका brick sufficient hard है, ठीक है, और के बाद में जो आपको bricks है, वो दीर दीर कम होता जाएगा, आपका structure घरने का chance बढ़ जाएगा, अब आता है next water absorption test, बहुत ज़्यादा important test है, exam के लिए भी, site के लिए भी, interview के लिए भी, ठीक है, water absorption test बहुत ज़्यादा important रहता है, brick test में, मैं आपको पूरा detail में बताता ह मैं बताते है, ठीक है, तो water absorption test करने के लिए आपको क्या करना है, ब्रीक लिना है चार पाँख, ठीक है, और ब्रीक लेने के बाद आपको क्या करना है, इसको ब्रॉपन में रख देना है, यहाँपर अब रख देना है, तो 24 hours के लिए इसको पहलें dry करना है, disfr cog, यहाँ हो पानी में पूरा इंवर्स कर देना है पूरा पानी के अंदर होना चाहिए इसमें इतना ही प्रॉसेस है चोबीस घंटा पानी में इसको रखने के बाद इसको क्या करना है कि फीर से वेड कर लेना वेट करोगे तुछ यहां पर W2 लिख लेना है, तीनो ब्रीक का वेट यहां पर लिख लेना है, जैसे मैंने अभी एक टेस्ट किया था तो मेरे पास रिजल्ट है, मैं यहां पर तीनो का रिजल्ट लिख देता हूँ, उसके बाद इसका कल्कुलेशन बताऊंगा, जैसे यहा दूसरा ब्रीक है, 3320.5 और तीसरा ब्रीक है, 3037.5 ठीक है, यह है W1, W1 क्या है, ड्राइ ब्रीक है, ठीक है, हम ओवन से निकालेएं, इसका वेट किया है, उसके बाद यह दूस्तों डवलू टू, डवलू टू क्या है, तो वीस घंटा वाटर में रखना है, उसके बद ब् प्लस पूच के, सुखा के, उसके बाद यहाँ पर इसको वेट करके लिखना है, इसका वेट मेरे पास आ रहा है, 3756, दूसरा ब्रीक का वेट आ रहा है, 3686.5 और तीसरा ब्रीक का वेट मेरे पास आ रहा है, 3557, अब क्या करना है, दूसरे हाँ पर एक फर्मूला लगाना है है पर मुला के आख देख सकते हैं ईसको लगाने के लिए आपको क्या करना है देख देख डबलूटू मैंस टीटा नेस्ट डबलूवन इन टू हंड्रेड एक मिनत को रह करके बता देता हूं और पर अब देख सकत-एक बुल्टू हा मेरे बस यह 7 इतने है थृह ह 10 जाये मेरे पास 13.33 अब इसको कल्कुलेट करो दो ऩकिंगे लिए 30.33 फोन से भी सकते हो आप कोई कल्कुलेटर है उससे भी असानी से कर सकते हैं जब इसको कल्कुलेट करूए इसको मैं कल्कुलेशन निकर रहा हूं ठीक डारेक्ट यहां पर रिजर्ट लिग दे रहा हूं यहां जागा 11.02 तूसरा मेरे पास आजाएगा 17.10 अब तीनों का एवर अब दूसरे जो मैंने रिजल्ट निकाला है यह बताता है कि हमारा जो ब्रीक का वेट है ठीक है जब उसमें पानी में हमें इमर्ज किए 24 आवर्स के लिए तो 13.82 जो है मेरा वार्टर एब्जॉप किया है और इसका जो लिमिट बोलता है कि वार्टर एब्जॉप्शन फॉर फर्ष्ट क्लास ब्रीक सुट नोट एक सीट 12-15 परसेंट अब इस ड्राइवेट मतलब कि जो रिजल्ट आएगा वह 12-15 परसेंट से ज्यादा नहीं आना चाहिए अगर 20 तक भी जाता है तो भी चलेगा ठीक है लेकिन आपका अगर फर्ष्ट क्लास ब्रीक आर अच्छा ब बंसलोर अगर क्या करते हैं यहां पर अधा इतना भाटी लिखना अपर अपको इस तरह सरी गल्ती नहीं करना है मैं इफ्ल॓रेंस करने के लिए 70 ली तो कुद टेस्ट करतें करने के बाद क्या होता है कि इस तरह से ठीक है अलकलायन मतलब साल्ट की तरह उपर यहां पर देख से उतों ब्रीक में जम्मा हुआ इस तरह से वाइट वाइट इस तरह से आ जाएगा तो सबसे पहले क्या करना है प्रोसीजर बता देता हूं एक फाइप ब्रीक रेंडम ली आपको पांच ब्रीक कोई भी उठा लेना है श्टॉक से उसके बाद क्या करना है कि प्लेस दा एंड ऑफ ब्रीक इन दा डीस इस तरह से प्लेस करना है नोट डाट डाट डेप्थ आप इमर्शन ऑफ ब्रीक सूट भी बिलो 2.5 सेंटीमीटर इच केस आपर देखना क्या ब अगर इफ्लोरेसेंस रहेगा इसे वाइट वाइट ठीक है पॉडर फोर में कुछ इफ्लोरेसेंस आपका आ जाएगा अपका इफ्लोरेसेंस अगर जाधा आ रहा है तो समझो कि ब्रीक जो है अच्छी क्वालिटी का नहीं है और अगर बहुत काम आया लाइट आया कर देख लेते हैं दोस्तों साउंडिश्ट में आपको बता दिया है कलर टेश्ट में ठीक है अब देख सकते हो आपको तीसरा दूसरा नमर में जो मैंने बताया था आपको इसका होमोजेनियस होना चाहिए और ब्रीक का जो साउंड निश्ट हो जब टच करोगे तो गूड स्कुल क्यूपिर का रेंगिंग साउंड आना चाहिए यह मैंने आपको बता दिया है साइट पर असाने से चेक कर सकते हो और नेक्ट यहां पर अस्ट्रक्चर टेस्ट के लिए क्या करना है कि दूस्तों एक ब्रीक लेना आपको उपर से मिरांग और गिसमें अगर नहीं तूटता है और अगर नहीं तूटता है तो ऊच्षेंट्त थीख है और दोसरों जैसे तोड़ने क बाद आपको देखना है कि उसमें अंदर में यहाँ पर देख तो lumps या holes या कोई defects तो नहीं है ठीक है brick में पूरा homogeneous होना चाहिए और किसी तरह को पथर बगेरा बीच में present नहीं होना चाहिए ठीक है structure test में आपको यह सब चीज़ देख लेना है यह जितना भी मैंने test बता है सिर्फ दो ही test यहाँ पर calculation होला है और lab होला है बागी सारा test आप असानी से side पर कर सकते हो दोस्तों अब मैं आपको compressive and strength test बताता हूं ठीक है यह हमारा last test होने वाला है और यह बहुत ही ज्यादा important test होने वाला है ठीक है तो सबसे पहले मैं आपको procedure बता देता हूं ठीक है दोस्तों यह test करने के लिए आपको randomly 4-5 brick लेना ह आपको क्या करना है दोस्तों कि इस तरह से brick लेना है इसको measure करके लिख लेना है यह हो गया length और यह हो गया width क्यों लिखना है यहाँ पर इसका cross section area है ठीक है जब calculate करोगे तो load per unit area होता है compressive and strength का formula तो आपको क्या करना पड़ेगा कि जो cross section area है वो आपको find करना पड़ता है त log मतलब कि आप अपर देख से तो आप पर कुछ mark करता है ठीक है brick branding इसे करके इसमें क्या करना है कि आपको सबसे पहले sand fill कर देना है sand fill कर देने के बाद दो पट्रा लेना है ठीक है पतला पतला एक यहाँ पे लगा हुआ है आप देख सकते हो और दोनों को पट्रा लगाके उसके बाद इसमें load, load देना है, अब मैं आपको calculation बताता हूं इसका, यहाँ पर weight of brick लिख लेना है, तो यहाँ पर मैं अच्छा तीनो brick का weight लिख देता हूं, यह 3401, 3401, सब gram में है, ठीक है, यानि कि 3.4 kg हो जाएगा यह, अगर आप kg में करोगे तो, दूसरा है 3512, 3512, और जो test किया था, वो है 219, 219, उसके बाद है 220, उसके बाद है 233, अब compressive extent करना है, तो compressive extent करने के लिए यह load देखना कैसे करता हूं, 219, यह जो load आया हूं, किलो न्यूटन में आया है, इसको न्यूटन में convert करना है, क्योंकि हमारा जो result चाहिए, वो न्यूटन परेमें में चाहिए, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, 1000 से गुना करना पड़ेगा, यह divide by area, area क्या है, length into bit, 231, 110, अबर मैं लिख देता हूं, 231 into 110, उसको calculate करोगे, यहाँ पर हमारा result आ जाएगा, compressive extent, तो मैं हाँ पर result लिख देता है उसका, अब calculate करके देख लेना, इतना आ रहा है कि नहीं, यह हो जाएगा, 8.62, same process इसी में भी करना है, यह हो जाएगा, 8.70, यहाँ पर हो जाएगा, 9.01, अब तीनों के क्या करना है, कि average करना है, तीनों के add कर के divide by 3 कर देना है, यहाँ से हमारा average आ जाएगा, तो मेरे पास जो average आ रहा है, वो 8.79, ठीक है, अब देखना, अब यहाँ से game शुरू होता है, तो आप आपको result से कैसे पता चलेगा, कि जो हमारा brick है, वो A class में आता है, या B class में आता है, या C class में आता है, यहाँ पर देखना, first class brick have compressive strength around 10 newton per mm2, अगर result आपका 10 newton आ गया, ठीक है, समझ ओ कि first class brick है, यहाँ पर देखना, while second class brick have a compressive strength of about 7 newton per mm2, ठीक है, ठीक है, 7 newton per mm2, अगर आपका result 7 के around 2 class, था समझ जाना है, कि आपका जो brick है, वो B class है, यहाँ पर आपका result 5 newton per mm2 आजपास आ रहा है, ठीक है, तो आप समझ जाना कि आपका जो brick है, वो 3rd class brick है, ठीक है, compressive strength यहाँ हो गया, दोस्तों यहाँ पर मैंने आप आपको ब्रीक का जो टेस्ट था शाओ टेस्ट मैंने आपको यहापर चिक हंपकर यहापर है स्की रॉट्स स्कॉल standing just तो यहां पर दूश्त मेरा बिरीक टेस्ट कंपलीट हो गया है अगर आपको अभी अगर बिरीक टेस्ट में किसी प्रकार का कोई प्रोब्लम आ रहा है तो आप कमेंट में फटा फटा बताओ ठीक है और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जुरूर कर देना दूस्तों ठीक है बीना लाइक किया मुद जाना वीडियो को सेर करो चैनल पर नहीं हो तो चैनल सस्क्राइब करके बेल लेगन ब्रेस कर लेग ठीक है दूस्तों मिलते हैं नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई